क्या हाल है दोस्तों मैं हूँ आपका चहेता और आज मैं लेकर आया हूँ एक बम धमाका आज बात करेंगे वरुन धवन के नए धमाके बेबी जॉन के बारे में सुनने में आया है कि इस फिल्म में एक सिंगल डैड का जलबा होगा मस्त है ना बस अपना पॉपकॉर्ण हाथ में पकड़ लो और तैयार लो क्योंकि हाल ही में इस फिल्म का एक धमाकेदार टीजर लॉंच हुआ है आप सोच रहे होंगे भाई आखिर है क्या इस टीजर में तो चलो मैं बताता हूँ तुम्हें टीजर की शुरुवात होती है वरुन धवन के एक emotional scene से जब वो अपने ब खाया जाता है ओहो अरे कौन आया पॉलिवुड के सिंगम अगेन वाले विलेन यार उसका अटरिया में आना सारा माहौल बदल देता है अगले 20 सेकंड में जिन जिन के दिल की धरकने तेज होंगी वो याद रखिये action dialogues and romance का mixture वो विलेन कभी एक बार नहीं हसता और हमारे व अंत में हमेशा एक सवाल होता है वरुन क्या उस विलेन को हराएगा या फिर उसका बेबी जॉन उन्हें फसाने की कोई strategy तैयार करेगा तुम जरा सोचो यह फिल्म बेमिसाल होगी और मैं totally इंतजार कर रहा हूं अरे और हां यह केवल वरुन ही नहीं इस फिल्म में और भी क्या है उनकी आखों में एक खास चमक होती है यार ऐसा लगता है जैसे वो स्क्रीन पर आते ही सबकी धरकने तेज कर देते हैं और सुनो इनके फैंस भी कितने एक्साइटेड है सोशल मीडिया पर तो ये ट्रेंड कर रहा है हर कोई बेबी जॉन का जिक्र कर रहा है सबका बस एक ही सवाल है कब आएगी ये फिल्म और मैं कहता हूँ जल्दी ही आएगी यार इसलिए तैयार रहो तो भाई लोगों अगर आपने अभी तक बेबी जॉन का टीजर नहीं देखा है तो अभी जाकर देख ले अब बात करते हैं एटली भाई की ये बंदा चॉकलीटी हीरो नहीं बलकि सच्चा जन्न है एटली ने अपने डायरेक्शन में जो टचेज डाले हैं वो तो जैसे बानसुरी के सुरों में जादू घोलने जैसा काम करते हैं सिर्फ एक्शन ही नहीं भाई ने कॉमेडी और एमोशन का भी तड़का लगा दिया है मतलब यार तुम्हारी हंसी थमने का नाम नहीं ले स्पीम में एमोशनल मोड और सीधा एटली की स्टाइल में आक्शन वाँ क्या एंटर्टेन्मेंट है आपने देखा कि एटली ने कैसे फिल्म की हर एक फ्रेम में वो तड़का डालने की कोशिश की है तो सोचिए क्या ये फिल्म हमें हंसाईगी रोएगी या फिर हमें एक्शन की कमी नहीं होने देगी अब इसके फुल ट्रेलर के रिलीज से पहले बेबी जॉन के निर्माताओं ने टेस्टर कट रिलीज कर दिया है जो एक्शन रहस्य और वरुन धवन की आक्टिंग को जोर शोर से दिखा रहा है बेबी जॉन का टीजर कट एक छोटी लड़की की आवाज से शुरू होता है जहां वह कहती है एक अकेली चीन्टी को हराना आसान हो सकता है लेकिन उनका एक समू हाथी को भी परिशान कर सकता है इसके अलावा वरुन धवन को दो टाइम लाइन में देखा जा सकता है एक अतीत से जहां वह एक पुलिस अधिकारी की भूमिका में दिखाई देते हैं और दूसरी वर्तमान टाइम लाइन है जहां वह जैक निश्रॉफ द्वारा निभाए गए मुख्य खलनायक द्वारा नियोक्त गुंडों से भिड़ते हुए दिखाई देते हैं इसके अलावा वरुन धवन को एक सिंगल डैड की भूमिका निभाते हुए देखा जा सकता है विडियो देखकर जाहिर हो रहा है कि वरुन की पतनी के रोल में कीरती सुरेश नजर आएंगी इसके अलावा स्कूल टीचर की भूमिका में वामिका गपी भी इस टेस्टर कट का हिस्सा है इसका यह भी मतलब है कि वरुन धवन का किर्दार अपनी बेटी की स्कूल टीचर से फिर से प्यार कर सकता है ट्रेड एनालिस्ट और फिल्म क्रिटिक तरण आदर्श ने पहले दावा किया था कि सल्मान खान बेबी जॉन में स्पेशल अपिरंस देंगे और अक्टर ने फिल्म में अपना हिस्सा पहले ही शूट कर लिया है अब देखना यह है कि यह खबर सच है या नहीं यह अभी तक मेकर का सीक्रिट है बेबी जॉन का नर्देशन एकाली स्वरन ने किया है और इसमें कीर्ति सुरेश, बामिका गप्री और राजपाल यादव भी मुख्य भूमेकाओं में है यह फिल्म कीर्ति की बॉलिवुड में पहली फिल्म है एटली इस फिल्म को जियो स्टूडियो और सिने वन स्टूडियो के साथ मिलकर प्रस्थुत कर रहे हैं फिल्म का निर्मार मुराद खेतानी, प्रिया एटली और जियोती देशपांडे ने किया है बेवी जॉन इस साल क्रिस्मस के मौके पर यानि 25 दिसंबर 2024 को बड़े परदे पर आने वाली है तो कैसी लगी तुम्हें ये जानकारी अगर तुम बेवी जॉन को लेकर एक्साइटेड हो तो कमेंट में बताओ और इस वीडियो को लाइक करना ना भूल अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करो ताकि सब एक साथ इस शानदार फिल्म का मज़ा ले सके और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि ऐसी ही मज़ेदार अपडेट्स तुम्हें मिलती रहे मिलते हैं अगले वीडियो के तब तक के लिए कुष्रो मस्तों